दोस्तों नमस्कार, और सब बढ़िया है? तो आज एक बार फिर आपसे मुलाकात हो रही है। आज एक बात पे बात करेंगे हम लोग, हमारी आदतें। दोस्तों मैं हूं pradeep sir, स्वागत है आप सभी का इस चैनल pradeep paarasmani पर, लाइफ टॉक्स जीवन की बातों में। तो हाँ दोस्तों, ये जो आदतें होती हैं ये हमारी हैसियत, हमारी औकात का पता बता देती हैं। तो एक किस्से से आपको समझाता हूँ, बड़ा ही प्यारा किस्सा है, आपको हमेशा की तरह पसंद आएगा, तो ज़रा ध्यान से सुनते रहो, काफ़ी हंसी आएगी आपको इस किस्से में, लेकिन बात में तंत है, आपको महसूस हो जाएगा। हुआ यूं कि एक राजा के दरबार में एक अजनबी इंसान नौकरी मांगने के लिए गया। उससे उसकी काबिलियत पूछी गई तो वो आदमी बोला कि राजन, आदमी हो या जानवर, शक्ल देख के मैं उसके बारे में बता सकता हूं। यह सुनकर राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। तो उसने उसकी परीक्षा लेने के लिए उसे अपने खास घोड़ों के अस्तबल का इंचार्ज बना दिया। चंद दिन बीत जाने के बाद में राजा ने उसे अपने पास बुलाया और अपने सबसे मनपसंद और महंगे घोड़े के बारे में पूछा। तो वो बोला कि महाराज, नस्ली नहीं है। राजा को बड़ी हैरानी हुई। उसने दूर गांव से घोड़े वाले को बुलाकर पूछा कि यह क्या बात है? तो घोड़े वाले ने बताया कि घोड़ा नस्ली तो है, पर इसे जन्म देते ही इसकी मां मर गई। ये एक गाय का दूध पीकर उसके बछड़ों के साथ खेलकर बड़ा हुआ है। राजा ने तुरंत अपने नौकर को बुलाया और बोला कि यार, तुम्हें कैसे पता चला कि घोड़ा नस्ली है या नहीं? तो नौकर ने बताया कि साहब, जब ये घास खाता है ना, तो गायों की तरह सिर नीचे करके खाता है, जबकि जो नस्ली घोड़ा होता है वो घास को मुंह में दबाकर उठा लेता है और फिर चबाता है। राजा उसकी पारखी काबिलियत पर बहुत प्रसन्न हुआ और उस नौकर को बहुत बड़ा इनाम दिया। अब इनाम में क्या दिया? उसके घर अनाज, घी, मुर्गे, मुर्गियां, बकरियां बतौर इनाम भिजवा दी और उसकी पदोन्नति करके उसको रानी के महल में तैनात कर दिया। दिन बीतते गए। चंद दिनों बाद राजा ने उसे फिर बुलाया और रानी के बारे में पता करना चाहा। तो वो डरते हुए बोला कि तौर तरीके से तो रानी है, लेकिन पैदाइश नहीं। राजा के पैरों नीचे तो मानो जमीन ही निकल गई। उसने अपनी सास को बुलवाया और सारा मामला उसको बताया।
सास बोली, महाराज कि बेटी की पैदाइश पर ही आपके पिताजी ने मेरे पति से हमारी बेटी का रिश्ता मांग लिया था, लेकिन हमारी बेटी छह महीने में ही मर गई। तो लिहाजा हमने आपके रजवाड़े से करीबियां रखने के लिए किसी और की बच्ची को गोद लेकर पाल लिया। राजा ने तुरंत नौकर को बुलाया और उससे पूछा कि तुझे कैसे पता चला? तो नौकर बोला कि नौकरों के साथ रानी साहिबा का सलूक गंवारों से भी बदतर है। एक खानदानी इंसान का दूसरों के साथ व्यवहार करने का एक बड़ा सहज, विनम्र और सरल तरीका होता है, जो कि रानी साहिबा में कतई नहीं है। राजा बहुत खुश हुआ और उसने उसकी पारखी नजरों से खुश होकर बहुत सा अनाज, भेड़ बकरियां बतौर इनाम भिजवा दी उसके घर पे। और फाइनली राजा ने इस नौकर को अपने महल में तैनात कर लिया। तो कुछ वक्त गुजरने के बाद एक दिन उसने नौकर को बुलाया और पूछा कि अच्छा चलो आज तुम मेरे बारे में कुछ सच बताओ। तो नौकर बोला, जान की सलामती हो तो बताऊं महाराज। राजा ने वादा कर लिया, कुछ नहीं कहूंगा, सच सच बता दो। तो नौकर बोला कि ना तो आप राजा हो और ना ही राजा के बेटे हो, ना ही आपका चाल चलन राजाओं वाला है। राजा को बहुत गुस्सा आया, लेकिन जान की सलामती का वादा दे चुका था तो इसलिए चुप रह गया। तमतमाया हुआ वो सीधा अपनी मां के महल में जा पहुंचा और पूछा कि मां सच सच बताओ ये माजरा क्या है? तो मां बोली कि बेटा तुम दरअसल एक चरवाहे के बेटे हो, हमारी कोई औलाद नहीं थी, इसलिए हमने तुम्हें पाल पोस कर बड़ा किया। तो राजन वापस अपने महल में आए और नौकर को बुलवाकर उससे पूछा कि तुम्हें आखिर पता कैसे चला? तो नौकर बोला कि राजा साहब, कोई भी राजा जब किसी को इनाम दिया करते हैं तो हीरे मोती जवाहरात की शक्ल में होते हैं, लेकिन आप जरा देखो, आपने मुझे दो तीन बार इनाम दिया, क्या दिया? भेड़ बकरियां, खाने पीने की चीजें, ऐसी चीजें दी। ये रवैया किसी राजा का नहीं, ये किसी चरवाहे के बेटे का ही हो सकता है। तो दोस्तों मजा आया इस किस्से को सुनकर। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि मेरा भी तजुर्बा है कि किसी इंसान के पास कितनी दौलत है, कितना धन है, कितनी उसकी सुख समृद्धि है, उसका रुतबा है, ज्ञान, इल्म, उसका बाहुबल, ये सब एक्चुअली एक बाहरी दिखावा होता है। इंसान की असलियत की पहचान उसके व्यवहार से और उसकी नीयत से होती है।
तो ऐसे ही मज़ेदार किस्से आप सुनते रहो, मेरे साथ जुड़े रहो और हमेशा याद रखो कि ये जो फॉर एग्जांपल गरीबी होती है ना, ये गरीबी जेब में नहीं, हमारे दिमाग के अंदर होती है। आप बहुत से रईसों को देखोगे कि बातें बहुत बड़ी बड़ी और अमीरों वाली बातें होंगी सारी, लेकिन जहां कायदे से खर्च करना हो और अपना मान सम्मान बढ़वाना हो, ऐसी जगह पर पैसा खर्च ना करके वो दूसरों का मजाक उड़ाने में ज़्यादा इंटरेस्टेड रहते हैं। तो इसलिए आदतों से लोगों को पहचानना सीखो और ज़रूरत पड़े तो उनसे दूर हो जाओ। ज़िंदगी में कुछ छोड़ना सीखो। हमें लगता है कि किसी को छोड़ देंगे तो पता नहीं क्या आफत आने वाली है। अरे मेरे यारो, 135 करोड़ हैं, पाँच दस पंद्रह बीस हज़ार दो हज़ार आदमियों को छोड़ भी दोगे तो कौन सी आफत आने वाली है? तो अच्छे लोग अगर आसपास में दो चार भी होंगे तो आपकी लाइफ बहुत झक्कास बढ़िया तरीके से गुजरेगी। तो इन्हीं बातों के साथ आज की बात मैं यहीं समाप्त करता हूँ। उम्मीद है आपको ये किस्सा पसंद आया होगा। ऐसे बहुत से किस्सों के बातें करके आप लोगों का मनोरंजन करता रहता हूँ, आपका दिल लगा रहता है, मुझे दुआएं मिलती रहती हैं, तो आप दुआएं देते रहो, मैं मनोरंजन करता रहता हूँ। और ज़्यादातर एक्चुअली जो मेरी क्लाइंटेज है वो स्टूडेंट्स की है। हमें क्या पढ़ना है ये तो सर हमको पता है, लेकिन हम मोटिवेटेड नहीं रहते। तो ऑफ द ट्रैक अगर कोई बात पता चल जाती है तो थोड़ा सा फ्रेश हो जाते हैं और अच्छा लगता है। तो आज के लिए अलविदा। जय भारत, जय हिंद, वंदे मातरम। भगवान को हमेशा याद रखो और खुश रहो। Thank you so much, good bye.